क्वेश्चन नंबर 26 से हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 जो है वो बोल रहा है India after independence adopt the first past the post system, which among the following is not the reason behind its adoption. तो जो पहली स्टेटमेंट है वो बोल रही है proportional representation is a complicated system which may work in a small country but difficult to work in a large country like India. तो बताया जा रहा है कि एफ पी टी पी जो हमने अपनाया है, हमने वो क्यों अपनाया है। तो पहली स्टेटमेंट है कि पी आर थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है, छोटी कंट्री में वर्क कर जाता है। जो सेकेंडरी सिस्टम है एफ पी टी पी के अलावा, जो अल्टरनेटिव है एफ पी टी पी का, वो हमने इसलिए नहीं अपनाया क्योंकि हमारी कंट्री थोड़ी बड़ी है और थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाता हो जाता है इतनी बड़ी कंट्री के अंदर इसको अपनाना। तो ये स्टेटमेंट वैलिड नज़र आ रही है। इसमें क्वेश्चन में पूछा गया कि कौन सा रीजन सही नहीं है, ठीक है, not correct. Then entire election system of F P T P is extremely simple to understand even for common voters, ये स्टेटमेंट भी ठीक है। F P T P is a constituency based system and representative is responsible for one locality. And last statement, in F P T P voters are often asked to choose a party and the representatives are elected on a basis of party basis. तो ये पी आर में होता है, ये एफ पी टी पी में नहीं होता है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। और ये सब चीज़ आपको याद रखनी है, क्यों हमने एफ पी टी पी अपनाया है मैंने बता दिया आपको। तो F P T P is a constituency based system, representative is responsible for one locality, तो बिल्कुल ठीक है ये लाइन। तो ये सारे फैक्ट ये जो हैं फीचर्स हैं एफ पी टी पी के, और ये जो फीचर है बेसिकली पी आर का है, प्रोपोर्शनल जो है रिप्रेजेंटेशन का ये फीचर है। इसका सॉल्यूशन इतना देखना काफ़ी है। अब क्वेश्चन नंबर 27 के ऊपर चलते हैं, तो इसमें डी आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26 के अंदर डी आंसर है और उसमें वही लिखा हुआ है जो स्टेटमेंट्स दी गई है उसी के अंदर। तो हम क्वेश्चन नंबर 27 से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे maximum tenure of a जज of the Supreme Court is 6 years. तो 65 का क्राइटेरिया इन लोगों ने रखा है, 6 ईयर की कहाँ से बात आ गई। ए जज of the Supreme Court can resign from his office by writing by writing to the Chief Justice of India. तो इसका सॉल्यूशन हम देख लेते हैं। तो इसमें दोनों स्टेटमेंट गलत बताई जा रही है। तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को ना प्रेसिडेंट को लिखता होगा वो, देखते हैं। तो पहली बात तो है प्रेसिडेंट को लिखते होंगे वो, तो पहली बात तो हो जाती है कि यहाँ पे कोई टेन्योर फिक्स नहीं होता है, एज का क्राइटेरिया आपको पता है 65 ईयर्स होता है। And second, he can resign his office by writing to president. तो प्रेसिडेंट को लिखते हुए अपने ऑफिस से रिजाइन करेंगे, तो ऐसा नहीं है कि वो चीफ जस्टिस को लिखते हुए रिजाइन करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 27 हमारा यहाँ पे हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 28 के साथ डील करते हैं। Privileges of the state legislature are extended to which of the following. जो प्रिविलेज मिलते हैं स्टेट लेजिस्लेचर के अंदर वो किनको प्रदान किए गए हैं। ओके, तो इसकी बात आती है यहाँ पे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि गवर्नर, ये सारे नाम लिए हैं, chairman of the legislative council, member of the legislative council and all that. तो यहाँ पे हमें देखना होगा कि प्रिविलेज किसको दिए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो प्रिविलेज दिए गए हैं, no doubt chairman of the legislative council को दिए गए होंगे, member of the legislative assembly को दिए होंगे, member of the legislative council को भी दिए होंगे, advocate general, advocate general of state and finally जैसे कि एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट को भी मिल जाएगा क्योंकि उन्हें अलाउ होता है ना वहाँ पे जाके अब बोलना, जैसे हमारा अटॉर्नी जनरल 76 के अंदर जाते हैं तो उनको भी दिया जाता है, तो ये भी होना चाहिए। तो लेकिन शायद मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि गवर्नर को नहीं होना चाहिए वो प्रिविलेज। देखते हैं इसमें सी आंसर आ रहा है क्या।
हाँ, सी आंसर है। तो आपको स्पेसिफिकली याद रखना होगा कि जो प्रिविलेज प्रोवाइड किए जाते हैं स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा वो किनको एक्सटेंड किए गए हैं, तो उसमें आपको गवर्नर को नहीं इंक्लूड करना है। यहाँ पे लिखा है the constitution has extended these privilege to those persons who are entitled to speak and take part in the proceedings of the house of the state legislature और any of its committee. These includes state ministers, advocate general, member of the both houses of the state legislature and presiding officer of the जो presiding proceeding, uh, presiding officer of the both houses. ठीक है, these privilege are not extended to the governor who is integral part of the state legislature. Although हालांकि गवर्नर स्टेट लेजिस्लेचर के इंटीग्रल पार्ट हैं, लेकिन ये अधिकार, ये प्रिविलेजेस उनको प्रोवाइड नहीं किए गए हैं, उन तक एक्सटेंड नहीं किए गए हैं। इस चीज़ को आपको याद रखना है, थोड़ा आपको याद रखना है इस चीज़ को। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 29 पे चलते हैं। Consider the following statement about the office of the deputy chairman of the Rajya Sabha. Deputy chairman of the Rajya Sabha जो होते हैं उनके ऑफिस के बारे में बात चल रही है। He is selected and appointed by the chairman of the Rajya Sabha and he is subordinate to the chairman of the Rajya Sabha. ठीक है, पहली बात सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाती है, ये सबऑर्डिनेट नहीं है किसी भी, किसी भी तरह से सबऑर्डिनेट ये नहीं है। He is subordinate to the chairman of the Rajya Sabha, तो ऐसा नहीं है, तो ये स्टेटमेंट तो गलत हो जाती है। उसके बाद he is selected and appointed by the chairman of the Rajya Sabha, इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं 29 का। <clears throat> दोनों स्टेटमेंट गलत हो जाती है, देख लेते हैं क्या इसमें लिखा हुआ है। तो पहली बात तो deputy chairman of the Rajya Sabha is elected by the Rajya Sabha itself from among its members. Whenever the office of the deputy chairman falls vacant, the Rajya Sabha elects another member to fill the vacancy. तो पहले स्टेटमेंट पूरी तरह से गलत हो गई है, इलेक्शन होगा बाकायदा एकदम, ठीक है। एंड जो सेकंड स्टेटमेंट है उसके बारे में बोला गया है कि deputy chairman is not subordinate to the chairman, he is directly responsible to the Rajya Sabha. Okay, तो यहाँ आपके इस चीज़ को अच्छे से आपको याद रखना है कि सब ऑर्डिनेट नहीं है वो, ठीक है। और कुछ इसमें इंपॉर्टेंट है तो वो भी देख लेते हैं हम सॉल्यूशन में। आगे लिखा हुआ है हाईलाइट करते हुए, the deputy chairman is like any other ordinary member of the house, he can speak in the house, participate in the proceedings and vote on the vote on any question before the house. तो आपको ये याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 30 के ऊपर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर जो 30 है वो बोल रहा है e Santa. Consider the following statement regarding the e Santa. It is an electronic marketplace providing a platform to connect aqua farmers and exporters. Aqua farmers आपको समझ आ रहा होगा वर्ड से ही। Okay, the farmers is launch by the program is launch by the ministry of the agriculture and farmers welfare. तो ये मिनिस्ट्री अलग है, मिनिस्ट्री इसके अंदर जो आएगी देखते हैं, कॉमर्स मिनिस्ट्री जो भी है वो देखते हैं। एंड जो पहली स्टेटमेंट ठीक हो जाती है तो आंसर ए निकलना चाहिए इसके अंदर, आंसर बिल्कुल ए है इसके अंदर। ई संता की जो बात चल रही है थोड़ा सा इसको देख लेते हैं हम, क्या है e Santa. Ministry of Commerce and Industry, Ministry of Commerce and Industry has recently inaugurated the e-Santa, an electronic marketplace providing a platform to connect the aqua farmers and the buyers.
The term e-Santa was coined for the web portal meaning electronic solution for augmenting, augmenting NACSA farmers, okay, trade in aquaculture. तो आपको याद रखना है कि ई संता को जो है मतलब जिस मिनिस्ट्री से रिलेटेड है वो commerce and industry and recently inaugurated e Santa, ठीक है। उसके बाद लिखा हुआ है national centre, national centre for sustainable agriculture aquaculture sorry, तो ये इसकी फुल फॉर्म है नाक्सा की। तो is an extension arm of the marine products export development authority, जैसे अपेडा होता है वैसे ही एमपेडा होता है। तो government of India ministry of commerce industry के अंदर ये आ रहा है। स्पेसिफिकली आपको इस चीज़ को याद रखना है, एक मिनिस्ट्री यहाँ पे इन्होंने खेला है मिनिस्ट्री के साथ, तो बस इसको आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 31 के ऊपर चलते हैं तेजी से। Which of the following is not correct regarding the delimitation commission of India, मतलब और सारी चीज़ें करेक्ट होंगी तो उनको हमको याद कर लेना है, और जो नॉट करेक्ट है उसको हमको यहाँ पे ढूंढना है कौन सा है। It is a permanent body constituted under the delimitation commission act enacted by the parliament. Permanent body नहीं होती है ये, ये बार बार चुनी जाती है, बार बार ये बॉडी क्रिएट की जाती है, तो परमानेंट नहीं है। तो सॉल्यूशन तो आंसर तो हमारा यही निकल जाता है, ए आंसर है। लेकिन और भी स्टेटमेंट हम पढ़ लेते हैं ताकि हमें याद रहे, क्योंकि वो फीचर्स हो जाएंगे डिलिमिटेशन कमीशन के अपने आप में। फिर delimitation would apply to every general election to the house of the people और a state legislative assembly. Okay, the orders issued by it are final and can not be challenge in any court, बिल्कुल ठीक है। The present delimitation of the parliament and assembly constituencies based on the 2001 census, तो ये भी ठीक है। अब इसको, इन चीज़ों को आपको याद रखना है और ये गलत हो जाता है क्योंकि परमानेंट बॉडी नहीं है। तो आर्टिकल क्वेश्चन नंबर 31 का आंसर ये निकल के आएगा, बिल्कुल ठीक है। तो जो मेजर चीज़ें थी हमने देख ली है, फिर भी कुछ हाईलाइटेड इंपॉर्टेंट है तो हम देख लेते हैं। तो आर्टिकल 82 और आर्टिकल 170 डील करता है, ठीक है। Constitution India provided for the readjustment and the division of each state into the territorial constituencies, parliamentary and assembly constituencies हैं। On the basis of the immediately conducted census by such authority and in such manner as parliament may by law determine, the delimitation commission is not a permanent body. Okay, ये ध्यान रखना, determine. And after that delimitation commission is not a permanent body and has been set up four times in the past, in the past 1952, 62, 72 and 2002 under the Delimitation Commission Act 1952, 62, 72 and 2002. Okay, तो ये आपको याद रखना है, यही था इसमें इंपॉर्टेंट, आपको ये याद रखना है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 32 के ऊपर चलते हैं। Consider the following statement regarding the representation people act 1950 भी रहा है, 51 भी रहा है, हमें यहाँ पे 51 के बारे में देखना है। It was enacted to provide for the allocation of the seats in the house of the people and the legislative assemblies of the state. देखते हैं। It contains the provision for actual conduct like the qualification and the disqualification of members of the parliament. Solution देख लेते हैं इसका। तो इसमें केवल सेकंड स्टेटमेंट ठीक बताई जा रही है, जो पहला प्रोविजन है वो नाइनटीन फिफ्टीज़ के आरपीए का है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड जो आर्टिकल 181 एंड 170 की बात की गई है, और फिर बताया गया है कि जो representation of people act 1950 was enacted to Provide the allocation of the seats in the house of the people and in the legislative assemblies. तो ये 1950 से रिलेटेड रही है चीज़, और ये बिल्कुल सेकंड स्टेटमेंट 51 के बिल्कुल एकदम करेक्ट हो जाती है कि the it contains the provisional for actual conduct like the qualification and the disqualification of member of the parliament. But जो 1950s है, it was enacted to provide for the allocation of seats in the house of the people and the legislative assemblies of the state. तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 33 के ऊपर चलते हैं। In which of the following matters can be governor exercise his or her constitutional discretion? It's important, constitutional discretion, not discretion as self discretion या anything else, it's a constitutional discretion. ठीक है, तो बोला गया है dissolution of the state legislative assembly if council of ministers has lost its majority. Okay. Recommendation for imposition of the presidential rule. Okay. Appointment of the chief minister when no party has a clear cut majority. Seeking information from chief minister with regards to administrative matter of the state. तो आपको देखना कि कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्क्रिशन क्या है। तो <coughs> सॉरी, देखो पहला वाला जो है कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्क्रिशन नहीं है, dissolution of the state legislative assembly council of ministers has lost its majority. दूसरा recommendation for the imposition of the presidential rule, इसको भी हम हटाते हैं, हाँ, इसको हम इंक्लूड करते हैं। Appointment of the chief justice when no majority party, ये भी हटाते हैं। इसका सॉल्यूशन देखते हैं हम पहले, पहले क्या है इसका सॉल्यूशन। हाँ, तो 2 and 4 is the correct answer. तो जो हमको ये याद रखना है कि कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्क्रिशन क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्क्रिशन क्या है, तो केवल 2 एंड 4 है। Recommendation for the imposition of the presidential rule, okay, and second seeking information from chief minister with regard to administrative matter of the state. ये दो है इनके कॉन्स्टिट्यूशनल एक्चुअल में डिस्क्रिशन है गवर्नर के। बट दूसरे जो चीज़ें हैं हम देख लेते हैं कौन कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्क्रिशन है और कौन कौन से सिचुएशनल डिस्क्रिशन हैं। ठीक है, तो कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्क्रिशन की जब बात आती है तो पहला आता है reservation of the bill for consideration of president है, इनका कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्क्रिशन है। Okay, recommendation of the imposition of the presidential rule भी इसी में आता है। उसके बाद while exercising his function as the administrative of joining and adjoining union territories के लिए, determine the amount of payable by the government of Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram is an to an autonomous tribal district council as royalty acquiring the license of the mineral exploration and seeking information from the chief justice with regard to administrative and legislative matter of the state. तो ये सभी कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्क्रिशंस ऑफ गवर्नर है, बट डिस्क्रिशंस ये भी हैं, but these are the situational discretions. ये कौन से हैं आपको याद रखने होंगे दोनों ही constitutional discretions and situational discretions, discretions, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं, फ्रेम हो सकते हैं। तो appointment of the chief justice, sorry chief minister when no party has a clear cut majority in the state, in state, in state legislative assembly और when chief minister in office dies suddenly and there is no obvious successor. तो ऐसी सिचुएशन के अंदर इनका सिचुएशनल डिस्क्रिशन काम करेगा। Dismissal of the council of ministers when it can not prove the confidence of the state legislative assembly.
ठीक है। And dissolution of the state legislative assembly if the council of minister has lost its majority. तो ये सभी सिचुएशनल डिस्क्रिशंस हैं। क्वेश्चन नंबर 34 के ऊपर चलते हैं। Consider the following statement regarding the 2+2 dialogue recently seen in news. It is a dialogue mechanism between the heads of the state and the foreign minister of the two nations. Head of the states and foreign ministers. Why not only foreign ministers? Let's see it. The US is the only country, okay, the US is the only country with which India has a 2 plus 2 ministerial dialogue. Not like that. Japan भी है एक ऐसी कंट्री, और I think right now we are somewhere thinking about Russia also. ठीक है, so no, it's, it's a wrong statement. And according to me, if we are talking about the heads, तो head do not take parts, heads do not take part in it, and foreign ministers तो, और द, जो हैं वही टेक पार्ट लेते हैं। तो ये भी गलत हो जाना चाहिए इस बिहाफ पे। फिर भी हम देखते हैं 34 में आंसर क्या आ रहा है। हाँ नहीं, या इसका आंसर डी ही आ रहा है, तो बिल्कुल ठीक है, दोनों स्टेटमेंट गलत है। इंडिया और रशिया अपने अभी अभी रिसेंटली एग्री किया है एस्टेब्लिश करने के लिए 2+2 मिनिस्ट्रियल डायलॉग को। 2+2 ministerial dialogue is an expression use to indicate the two appointed ministers for each country. The Minister of the Defense and External Affairs generally हैं in the case will meet up and discuss the two countries' strategic and security, security interest. The goal to establish a diplomatic yet fruitful conversation between the two countries' respective heads of the defense and external affairs. Japan is second country after <coughs> US which India has such, such a dialogue format. बस यही था इसके अंदर। क्वेश्चन नंबर 35 के ऊपर हम चलते हैं और देखते हैं which of the following parliamentary committee has the presiding officer, speaker, chairman as its ex officio chairman. तो कौन सी ऐसी कमेटियां हैं जिनके कि एक्स ऑफिसो चेयरमैन के तौर पर जो प्रेसिडेंट होते हैं वो कौन, उनके जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर होते हैं वो स्पीकर या चेयरमैन होते हैं। तो इसको हम देखेंगे। तो जैसे general purpose committee, rules committee, business advisory committee, ethics committee. So if I am removing the ethics committee then I am somewhere striking with 1 2 3। तो देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या आता है 35 का। एंड बिल्कुल सही है, जो एथिक्स कमेटी है उसके वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर नहीं होते हैं स्पीकर या चेयरमैन, और सभी कमिटीज़ के प्रिजाइडिंग ऑफिसर वो होते हैं। तो हम थोड़ा सा इसको देख लेते हैं अच्छे से। जनरल पर्पज कमेटी क्या है? This committee consider and advise on matters concerning affair of the house which do not fall within the jurisdiction of any other parliamentary committee. In each house this committee, this this committee basically consist of, consist कौन कौन, जनरल पर्पज कमेटी के अंदर कौन कौन आएंगे? स्पीकर जो हों, पहले तो प्रिजाइडिंग ऑफिसर या तो स्पीकर हो सकते हैं या फिर in case of Rajya Sabha chairman हो सकते हैं as its ex officio chairman. Deputy speaker, member of the panel of chairpersons, the chairpersons of all department, standing committee of the house, leader of the recognised party, leader of the recognized party and group in the house and such other members as nominated by the presiding officer. And after that rules committee की बात करती है। This committee consider the matter of the procedure and conduct of the business in the house and recommend the necessary amendments or additional to the rules of the house. The Lok Sabha committee consist of 15 members including the speaker as an ex officio chairman. 15 लोग होते हैं इसमें और राज्यसभा में अलग होती है। एंड राज्यसभा 16 मेंबर्स की कमेटी होती है और चेयरमैन जो होते हैं उसके एक्स ऑफिसो चेयरमैन होते हैं। ओके, उसके बाद बिजनेस एडवाइजरी कमेटी की यदि बात की जाती है तो ये कमेटी क्या होती है? This committee regulate the programme and time table of the house.
It allocate time for the transaction of the legislative and other business brought before the house by the government. तो लोकसभा कमेटी में पंद्रह लोग होते हैं, राज्यसभा में ग्यारह लोग होते हैं। स्पीकर एज चेयरमैन, चेयरपर्सन जो chairman, chairman as a speaker as chairman, और वहाँ राज्यसभा के केस में आपके आप चेयरमैन हो ही जाएंगे। And then after ethics committee जो होती है उसके बारे में बोला गया है कि this committee was constituted in Rajya Sabha in 1997 and Lok Sabha में 2000 के अंदर आई है। पहले राज्यसभा में आई है एथिक्स कमेटी, उसके बाद लोकसभा में आई है। The chairman of the committee shall be appointed by the speaker, है ना, और फिर from the member of the committee, उनमें से उनको क्या किया जाता है, अपॉइंट किया जाता है, वो खुद नहीं होते हैं। It enforce the code of conduct of members of the parliament. अभी थोड़ा सा ये थोड़ा लाइन ज़रूरी भी हो जाता है क्योंकि अभी काफ़ी प्रॉब्लम चल रही है। It examines the case of the misconduct and recommendation appropriate action, thus is engaged in the maintaining discipline and decorum in the parliament. तो अभी थोड़ा डेकोरम वेकोरम की प्रॉब्लम चलती है तो थोड़ा आप इसको थोड़ा अच्छे से ध्यान दे लेना। 1997 पहले राज्यसभा में आई है and then after that Lok Sabha में सन 2000 के अंदर आई है। क्वेश्चन नंबर 36 के साथ डील करते हैं। तो इसमें ये बता रखा है member of the legislative assembly can participate in election of which of the following. तो कौन कौन से इलेक्शंस में member of legislative council part ले सकते हैं? तो आपको पता ही है member of the legislative council के इलेक्शंस में ये पार्ट लेते ही हैं, मेंबर ऑफ राज्यसभा के इलेक्शंस में ये पार्ट लेते ही हैं, प्रेसिडेंट के इलेक्शन में लेते हैं, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्ट नहीं लेते हैं। तो 1 2 3 इसका आंसर हो जाएगा। सी आंसर आ रहा है। तो आप बता देते हैं कि पहले लेजिस्लेटिव जो काउंसिल होती है उसका जो फॉर्मेट कैसा होता है कि वन थर्ड लोग तो MLC elected by the MLA हुआ जाता है, तो एमएलसी को एमएलए द्वारा इलेक्ट किया जाता है, लेकिन वो वन थर्ड पार्ट होता है। फिर बचे हुए वन थर्ड जो होते हैं उनको कैसे special electorate comprising, comprising of the sitting members of the local government वगैरह के थ्रू, उनके थ्रू इस तरह से चीज़ें आती हैं। वन बाई ट्वेल्थ जो होते हैं, वन बाई थर्ड हो गए, वन बाई थर्ड हो गए, वन बाई ट्वेल्थ बचे हुए वन बाई थर्ड में से वो कुछ teachers and other registered graduates वगैरह होते हैं, और जो रिमेनिंग होते हैं वो अपॉइंट किए जाते हैं गवर्नर के द्वारा distinguished service, services in various fields like literature, science, art, cooperative movement and, and social services के अंदर जिन्होंने अच्छा किया है उनको वो अपॉइंट कर देते हैं, बाकी लोगों को governor. Election to the Rajya Sabha की जब बात की जाती है तो ये indirect members representing states are elected by the elected member of the legislative assembly of the states in accordance with the system of the proportional representation. तो यहाँ पे प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन को फॉलो करते हुए इलेक्शन ऑफ राज्यसभा के जो मेंबर्स होता है उनका किया जाता है। उसमें पार्ट जो लेते हैं वो होते हैं लेजिस्लेटिव मेंबर्स, असेंबली के members like M L As. Means to single transferable vote के थ्रू होता है। एंड those representative union जो टेरिटरीज होती है are choose in such a manner that parliament may be prescribe. और यूनियन टेरिटरी में जो वहाँ पे यदि कुछ है असेंबली वगैरह तो वहाँ से किस तरह से चीज़ें होंगी उसको डिसाइड किया जाता है किसके द्वारा, पार्लियामेंट के द्वारा। Okay, and then Rajya Sabha is not subject to the dissolution, one third of the members retire every second year. Okay, and अब उसके बाद चलते हैं हम आर्टिकल नंबर 54 के ऊपर। क्या बोलता है, इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट की बात करती की जाती है तो president shall be elected by member of the electoral, electoral जो कॉलेज होता है कॉलेज उसमें होता है, उसमें कौन कौन लोग होते हैं वो देख लेते हैं। Elected member of the both house of the parliament, okay, elected member of the legislative assemblies, elected member of the legislative assemblies of the state. अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है in this article And in article 55 state includes the national capital territory also like Delhi and UT also like Pondicherry. तो पौंडीचेरी और जो दिल्ली है जिसके अंदर की स्टेट असेंबलीज है उनको भी इंक्लूड किया गया है इसमें, स्टेट के तौर पर उनको काउंट किया जाएगा जब प्रेसिडेंट का इलेक्शन होगा, मतलब वहाँ पे जो असेंबलीज है वहाँ पे जो लोग एमएलए हैं वो भी पार्ट लेंगे इसके अंदर, इलेक्टेड एमएलए। ओके, इस चीज़ को आपको याद रखना है। तो इस तरह से अभी जैसे हमारे यहाँ पे 29 स्टेट्स जो हो जाते हैं, अभी 8 यूनियन टेरिटरीज हैं और अराउंड 28 29 जो भी स्टेट्स हैं उसमें दो और आप ऐड कर लीजिए और लाइक that. Okay, उसके बाद election of the vice president, president की बात की जाती है तो vice president shall be elected by the member of an electoral college. Okay, consist of the, और उसके बाद वाइस प्रेसिडेंट की जब बात आ रही है तो किसके द्वारा किया जा रहा है, member of the house of the parliament ही इसमें पार्ट ले रहे हैं, with the system of the proportional representation हो रहा है, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट आ रहा है एंड यहाँ पे जो बैलेट होगा वो सीक्रेट बैलेट होगा। तो इस तरह से इलेक्शन हुआ हो रहा है सबका। हमने इसको काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिवली कवर कर लिया है, काफ़ी सब क्वेश्चन इसमें से बन सकते हैं, दूसरे क्वेश्चन बन सकते हैं। हमारी अप्रोच यही है कि जितना कॉम्प्रिहेंसिवली कवर किया जा सके और जितना ज़्यादा एरिया कवर किया जा सके, जितने ज़्यादा क्वेश्चंस कवर किए जा सके विद सॉल्यूशन। तो जब हम सॉल्यूशन जब हम पढ़ते हैं तो बहुत सारे क्वेश्चन डायरेक्टली इनडायरेक्टली कवर हो जाते हैं। एक क्वेश्चन यदि आप अच्छे से सॉल्यूशन पढ़ते हैं तो अपने आप में 4 से 5 क्वेश्चन को कवर करता है। तो इस तरह से 100 क्वेश्चन ना हो कि 200 300 क्वेश्चन या 400 क्वेश्चन हो जाते हैं। तो इट्स गुड, ये अप्रोच ठीक है इसको अटेम्प्ट करने की। ओके, इन क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की बेसिकली अप्रोच ठीक है। अभी क्वेश्चन नंबर 37 के ऊपर हम चलते हैं। Consider the following statement with reference to the estimate committee of the parliament. Estimate committee की बात आ गई है। It was first constituted in 1950 and recommendation of the Krishna Menon committee. Okay, it consist of the member from both houses of the parliament and then minister can be elected as member but can not be appointed as chairman. देखो पहली बात तो मिनिस्टर को तो हम लेंगे ही नहीं इसमें, ठीक है। एंड सेकंड बात जो है उसमें इस consist member from the both house of the parliament, इसको भी देखते हैं। एंड थर्ड नंबर पे जो आता है it was constituted in 1950 on the recommendation Krishna Menon committee की नहीं थी, तो ये भी गलत है। तो इस तरीके से तो आंसर इसमें नहीं आने की पॉसिबिलिटी बनती है। 37 में आंसर देख लेते हैं, डी आंसर है नो डाउट, बिल्कुल एकदम। एस्टिमेट कमेटी की जब बात चल रही है, the origin of this committee can be traced to the standing finance, finance committee setup in 1921। 1921 में जो स्टैंडिंग फाइनेंस कमेटी थी वहाँ पे इसका ओरिजिन है, वहाँ पे इसके ट्रेसेज है, ठीक है। First estimated committee in the post independent era was constituted in 1950, time तो बिल्कुल सही दे रखा था, ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ, ठीक है। आफ्टर फ्रीडम यदि बात की जाए तो वो 1950 ठीक था। और रिकमेंडेशन जॉन मथाई की थी, है ना, जो हमारे पहले फाइनेंस मिनिस्टर हुआ करते थे जॉन मथाई, उनकी रिकमेंडेशन थी, not the recommendation of Menon committee. Menon Krishna Menon committee की कोई रिकमेंडेशन नहीं थी। The committee on public undertaking was created on recommendation of the Krishna Menon committee. तो कृष्ण मेनन कमेटी की रिकमेंडेशन पे पब्लिक अकाउंट, पब्लिक अंडरटेकिंग जो कमेटी थी वो बनाई गई थी। Ordinary it has 25 members, but in 1956 membership 30 तक पहुंच गई है। All the 30 members from Lok Sabha only, you have to highlight it. All the third, all, all the 30 members from Rajya Sabha, Lok Sabha only. The Rajya Sabha has no representation in this committee.
The committee, the members are elected by Lok Sabha. Okay, the members are elected by Lok Sabha every year from amongst own members और अकॉर्डिंग टू द पहली हर साल है ना। And principle of the proportional representation क्या जाता है, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट होता है, तो all the parties get due representative in it. Okay, the term of the office is 1 year and the minister can not be elected as the member of this committee. Important है। The chairman of the committee is appointed by the speaker from among its members. Okay, and the function of the committee is to examine the estimate includes in the budget and the suggested economies in public expenditure, and hence it has been described as the continuous economy committee. इसका दूसरा नाम कॉन्टिन्यूअस इकोनॉमी कमेटी भी है, एस्टिमेट कमेटी का। <coughs> इस चीज़ को आपको याद रखना है। तो काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिवली इसको भी हमने कवर कर लिया है। क्वेश्चन नंबर 38 के ऊपर चलते हैं। Consider the following statement regarding the duration of the municipalities under the 74 cons-, uh, जो अमेंडमेंट नाइनटीन सेवेंटी, 1992 के थ्रू जो चीज़ आई है। The act provide for a 5 year term for the office for every municipality, बिल्कुल ठीक है। Municipality constituted upon the dissolution shall continue only for the remainder of the time. Okay, remainder period of the time या जो भी है बचे हुए समय के लिए ही रहेगी, यदि एक बार वो डिजोल्व हो जाती है तो ये भी ठीक है। तो 38 में सी आना चाहिए आंसर, बिल्कुल सी आंसर है। तो 5 ईयर के लिए, 5 ईयर के टर्म्स के लिए हर किसी म्यूनसिपलिटी को office for every municipality provided five, five year का बताया गया है। एंड देन सेकंड पॉइंट में रिमेनिंग टाइम के लिए यदि मान लो 3 साल बाद एक्चुअली में यदि ये पूरी तरह से डिजो-, डिजॉल्व हो जाती है म्यूनसिपलिटी, तो जो, अ, फर्दर म्यूनसिपलिटी बनेगी वो केवल 2 साल के लिए बनेगी। इस चीज़ को आपको याद रखना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 39 के साथ डील करते हैं। अब इसमें बताया गया कुछ वैलीज बताई गई है और फिर उसके बाद में बताया गया किस कंट्री में है। तो जकारलंग वैली है, जकारलंग वैली की बात भूटान बता रहे हैं लोग और मंडले क्वेश्चन के अंदर बता रहे हैं, म्यांमार में बता रहे हैं और सोनितपुर जो है नेपाल में बता रहे हैं। तो इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं कहाँ पे कौन सी वैली है। तो इसमें आंसर सी आ रहा है, मतलब केवल 1 एंड 2 इज करेक्ट ओनली। मतलब जो, अ, जकरलंग वैली है, जकरलंग वैली भूटान में है और, अ, मंडले जो मंडले जो वैली है वो म्यांमार में है, बस सोनितपुर को ये लोग बता रहे हैं एक्चुअली में सोनितपुर को ये असम के अंदर बता रहे हैं, तेजपुर में इंडिया के अंदर ही। एंड अर्थक्वेक मेजर 6.4 का अभी थोड़ा इस वजह से न्यूज़ में रहा था, सोनितपुर तेजपुर ऑफ असम में है रिसेंटली, इस वजह से ये जिसकी कि नॉर्थ बंगाल तक जिसकी कि जो अर्थक्वेक आया तो इफेक्ट देखे गए थे, तो इस वजह से। एंड भूटान चाइना के बीच में काफ़ी कंट्रोवर्सी रह रही है, तो इस वजह से बताया जा रहा है वो काफ़ी लाइमलाइट में रहती है वो वाली वैली जो है, कौन सी वैली जिसको बोलते हैं पसामलंग एंड, अ, जकारलंग वैली भी बोलते हैं इसको। एंड थर्ड मंडले जो है वो म्यांमार के अंदर है, आपको याद रखना है। फॉलोइंग ए मिलिट्री कू जो हुआ है अभी म्यांमार के अंदर 1 फरवरी 2021 को, the violence has escalated in various township of the Yangon and Mandalay. तो यंगून एंड यंगून और मंडले वगैरह ये जो कहाँ पे है तो आपको याद रखना है ये म्यांमार के अंदर है। तो ये काफ़ी न्यूज़ में थे, इस वजह से ये यहाँ पे है क्वेश्चन में। Consider the following statement regarding the central, question number 43 से डील कर रहे हैं हम। Consider the following statement regarding the central council of local government. Central council of local government, it was constituted under the article 263 of the constitution India by an order of the president of India. ठीक है। Since its inception it has been dealing with the matters of urban local government only.
देखते हैं। The union minister for urban development act as a chairman of the council. इसका सॉल्यूशन देखते हैं फोर्टी का। सी है सॉल्यूशन, मतलब ओनली वाला वर्ड, एक्सट्रीम वाला वर्ड गलत हो जाता है। तो यहाँ पे इसका सॉल्यूशन में बताया गया है, ये पहली लाइन बिल्कुल ठीक है। The central council of local government was set up in 1954। It was constituted under the Article 263 of the Constitution of India by the order of the President of India. Originally, it was known as the Central Council of the Local Self-Government. However, the term self-government was found to be the superfluous and hence the replaced by the government only in 1980. 1958 dealt with the both. In till 1958 dealt with both urban as well as rural local government. But after 1958, it has been dealing matter of the local urban local government only. ठीक है, सिंस इट्स इंसेप्शन, लेकिन यहाँ बोला गया इसके स्टार्टिंग से, तो स्टार्टिंग से नहीं है, right now it is dealing with only urban local government, but starting में ये दोनों से डील कर रही थी, बट बाद में इसको कन्वर्ट करके केवल अर्बन लोकल गवर्नमेंट के लिए बदल दिया गया है। इस चीज़ को आपको याद रखना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 41 के ऊपर चलते हैं। 41 जो क्वेश्चन है वो बोल रहा है एक्चुअली में, in which of the following cases a bill does not lapse when the Lok Sabha dissolves. तो मैंने पिछले हमारा जो पार्ट था उसके अंदर बताया था जब एक्चुअली में कि एडजर्नमेंट होता है या फिर प्रोरोगेशन जब होता है एंड जन जब, अ, डिजोल्यूशन जब होता है तो आपको अंतर याद रखना है कि डिजोल्यूशन का मतलब डिजॉल्व हो जाना पूरी तरह से उस लोकसभा का ही खत्म हो जाना, लाइक 15वीं 16वीं 17वीं लोकसभा 18वीं 19वीं जो भी आप बोलो उसका ही खत्म हो जाना, उसे बोलते हैं डिजोल्यूशन। तो बताया जा रहा है कि कौन कौन से बिल इसमें लैप्स होंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, काफ़ी जगह आता है, तो इस पर आपको थोड़ा ध्यान देना है। अब इसमें जो आंसर है थोड़ा सा, अब पहले इसका स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं। बोल रहा है कि ये bill pending in Rajya Sabha but not pass by the Lok Sabha. मान लो एक बिल पेंडिंग में है अभी राज्यसभा के अंदर और लोकसभा ने उसको पास ही नहीं किया है, डील ही नहीं किया है लोकसभा ने, तो भी ये bill pass by the Lok Sabha but pending in Rajya Sabha, a bill pass by the both houses but return by the president for the reconsideration of house. देखो ये दोनों हाउसेज से पास हो गया है, दोबारा रिकन्सिडरेशन के लिए भेजा है तो रिकन्सिडर कर लेंगे ना वो लोग नए जो आए हैं। तो एक्चुअली में ये क्यों लैप्स होगा, तो इसको हम चलो प्रिजर्व करके रखते हैं, ओके, इसको हम लैप्स नहीं मानते हैं। तो तीन किस किस में आ रहा है, काफ़ी जगह तीन आ रहा है। अब देखते हैं, ये bill pending in Lok Sabha which was transmitted to it by Rajya Sabha. मान लो पेंडिंग है लोकसभा के अंदर तो फिर तो उसका डिजोल्व होने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। यदि फोर को हटाते हैं हम तो ये हट जाएगा, ये हट जाएगा, वन एंड थ्री इसके थ्रू आंसर आना चाहिए। देखते हैं हम क्या है। 41 में बिल्कुल ए वन एंड थ्री से आंसर आता है। तो इस तरह से थोड़ा सा एलिमिनेट करके भी हम हल्का फुल्का एलिमिनेट करके भी हम ला सकते हैं। हालांकि इसमें ये एलिमिनेशन काफ़ी ठीक नहीं कर रहा था, आपको स्पेसिफिकली नॉलेज होनी चाहिए क्वेश्चन की, इस वजह से इससे हम और अच्छे से डील करेंगे कि क्यों आ रहा है वन एंड थ्री ही। तो पहली बात तो बोला जा रहा है कि एक बिल है जो पेंडिंग है राज्यसभा के अंदर, अभी डील की ही नहीं किया है लोकसभा ने उसके साथ, तो वो क्यों लैप्स होगा, तो ये बिल्कुल ठीक हो जाता है। इस वजह से इस लॉजिक से हम इसको ठीक मान लेंगे। एक bill pass by the Lok Sabha but अब लोकसभा ने पास कर दिया तो डील कर चुकी है लोकसभा, लेकिन अब नए लोग आए हैं, नए प्रेजेंट रिप्रेजेंटेटिव आए हैं, तो उनका हो सकता है कि उसकी तरफ नजरिया अलग हो, तो इस वजह से इसकी लैप्स होने की पूरी पॉसिबिलिटी है और ये लैप्स हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद इस तरह से आप इसको हटा सकते हो। उसके बाद ये bill pass by the both house है, तो अब दोनों हाउस से जब पास हो चुका है, जब प्रेसिडेंट का नोट मिल चुका है, तो दोबारा उसको यदि रिव्यू करने के लिए भेजा जाए तो नए लोग रिव्यू करेंगे, यदि उन्हें दिक्कत होती है तो रिव्यू में कुछ कर देंगे, वो चेंज कर देंगे।
या फिर जो भी उनको करना होगा। तो इस वजह से ये भी एक्चुअली में रहेगा, सस्टेन रहेगा, प्रिजर्व रहेगा, ये भी बचा रहेगा, ये भी लैप्स नहीं होगा। तो ये भी हो जाएगा लास्ट फाइनली। ये bill pending in Lok Sabha which was transmitted, ये थोड़ा सा ऐसा है कि इसके लिए ज़्यादा लॉजिक लगाना नहीं है हमें, पर हमें ये चीज़ें याद ही रखनी है। तो ये पेंडिंग है लोकसभा के अंदर, तो उसको हम दोबारा से पूरा, अ, उसको हम मान लेंगे एक तरीके से पूरी तरह से ख़त्म हो गया है वो बिल, लैप्स हो गया है वो बिल। क्वेश्चन नंबर 41 के साथ हमारा ये क्वेश्चन फोर्टी नंबर 1 हमारा होता है। उसके बाद 42 पे चलते हैं। एक्सप्लेनेशन मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मैंने यहाँ पे कॉम्प्रिहेंसिवली एक्सप्लेन कर दिया है जो भी चीज़ें हैं थोड़ी बहुत। आफ्टर दैट 42 के ऊपर हम चलते हैं, ठीक है, ठीक है। इसके बाद 42, with reference to the Supreme Court of India consider the following statement. Supreme Court के बारे में देखना है। It succeeded the Federal Court of India which was established by the Government of India 1919। ऐसा कुछ नहीं था, 1919 से कोई फेडरल, अ, कोर्ट नहीं आया था। Jurisdiction of the Supreme Court is less than its predecessors. Jurisdiction जो है सुप्रीम कोर्ट का पहले वाले से कम हो जाएगा। <coughs> ये अपने आप में थोड़ा सा अजीब सी स्टेटमेंट है, चलो देखते हैं। Constitution of India declares Delhi as the seat of the Supreme Court, ये तो ठीक लग रहा है, चलो देखते हैं। तो इसमें ओनली 3 तो नहीं आ रहा है, देख लेते हैं हम आंसर क्या आ रहा है। Only 3 the right answer here. Okay, आप देख लेते हैं क्या है। तो Federal Court of India was a judicial body establish by India in 1937, establish in 1937 under the provision of the Government of India in 1935, not in 1919। Okay, 1919 के हिसाब से नहीं था, 1919 के हिसाब से नहीं था, it was on the behalf of 1935। उसके बाद यही बोला गया है कि सब चीज़ें बोली गई हैं, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। उसके बाद देखते हैं Supreme Court of India came to the, मतलब 28 जनवरी 1950 को हमारा खुद का आज का प्रेजेंट डे का सुप्रीम कोर्ट आया है। It replace both the Federal and Court of the India and the British Privy Council. जो ब्रिटिश की प्रीवी काउंसिल थी उसको एंड दोनों को हटा दिया है। और इसका वाइडर जुडिक्शन था प्रीडिसेसर से, अपने प्रीडिसेसर से का जो जुडिक्शन था वो वाइडर था, नैरो नहीं था, वाइडर था। You have to understand it. Okay, तो कुछ लॉजिक से भी सवाल हो जाते हैं कि कोई बाद में चीज़ आ रही है तो वाइडर ही आएगी, इस तरह से थोड़ा थोड़ा हम सिंपल लॉजिक लगा सकते हैं हल्के फुल्के, ठीक है। एंड वह जो फाइनल है आर्टिकल 130 बोलता है Constitution provide the Supreme Court shall sit in Delhi, okay, और in such other place and places, okay, as the Chief Justice of India may with the approval of the President from time to time appoint. मतलब ठीक है, मतलब ये स्टेटमेंट आपकी ठीक हो जाती है। क्वेश्चन नंबर 43 के ऊपर चलते हैं। Consider the following statement about the financial power of the governor. Financial power of governor के बारे में बात करते हैं। He can take address out of the contingency. तो मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताया था अपने में कि जो कंटीजेंसी फंड ऑफ इंडिया होता है उसमें प्रेसिडेंट होते हैं और उनके बिहाफ पे फाइनेंस सेक्रेटरी, जो फाइनेंशियल सेक्रेटरी, फाइनेंस सेक्रेटरी जो होता है वो डील करते हैं, वो हैंडल करते हैं। और इस तरह से यहाँ पे इसमें गवर्नर का हो जाता है। तो he can make advances out of the constituency fund of India state. तो ये ठीक जा रही है line. A bill imposing fines और other pecuniary penalties introduce in the state legislature only on the on his recommendation. तो ये तो फाइनेंशियल बिल हो गया, तो इसके रिकमेंडेशन वगैरह तो चलो देखते हैं इसको।
थोड़ा सा। He is final authority of deciding a money bill as a money bill. तो ये तो आप जानते ही हैं कि लोकसभा में स्पीकर होता है, स्टेट असेंबली में भी स्पीकर हो जाएंगे, मतलब जो भी उनके प्रिसाइड कर रहे हैं तो वो हो जाएंगे, तो ये तो गलती हो जाता है। तो तीसरी स्टेटमेंट गलत हो गई, तो वन एंड टू तो गलत है, पहली स्टेटमेंट ठीक है, और सेकंड स्टेटमेंट के बारे में मुझे पता भी इतना नहीं है, तो देखते हैं हम इसका आंसर फोर्टी थ्री का। तो इसका आंसर केवल only one statement is correct ये बताया जा रहा है। तो देखते हैं क्या लिखा हुआ है। तो आर्टिकल 153 से 167 जो होता है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में डील करता है provision related to the state executive which includes governor, chief minister, council of ministers and advocate general of the state. ये सबसे डील कर रहा है आर्टिकल 153 से 167 जो कि एग्जीक्यूटिव में काउंट होते हैं governor, chief minister, council of minister and advocate general of the state of state. Governor general is a constitution head of the state. He possess the executive, legislative and judicial and financial power. उनके पास होती है executive, legislative, judicial and financial power, क्योंकि गवर्नर वो constitutional head of the state होते हैं। ठीक है, अब स्टेटमेंट नंबर वन बोली गई है कि governor can make advances out of the contingency fund of the state to meet the any unforeseen expenditure, बिल्कुल ठीक है line. Second, money bill can be introduce in the state legislature only the prior recommendation of the governor. There is no such provision, money bill की बात है, लेकिन ध्यान रखना मनी बिल की प्रोवाइड्स इन द कॉन्स्टिट्यूशन, ऐसा कोई प्रोविजन कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है कि imposition of fines and other जो पेक्यूनरी पेनल्टीज हैं उनके लिए does not deem to be a money bill. ऐसा नहीं है कि वो मनी बिल वगैरह नहीं होता है, does not deem to be a money bill. ठीक है, तो इस वजह से स्टेटमेंट गलत हो जाती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर के ऊपर चलते हैं तेजी से हम। Recently, India has been retained in a watch list for currency manipulator. Who released the currency manipulator watch list? आपको पता है ये अमेरिका से कंसर्न है ये चीज़, तो अमेरिका से कंसर्न चीज़ आएगी, जो उनका डिपार्टमेंट होगा वो कुछ ना कुछ बताएगा, तो ये तो सारी स्टेटमेंट गलत हो जाती है, कोई भी नहीं है, नन ऑफ the above इसमें आंसर आएगा। और इसके बारे में आप थोड़ा देख लेते हैं कि करेंसी मैनिपुलेशन क्या होता है, कौन वो लिस्ट निकालता है, वॉच लिस्ट कौन जारी करता है और वगैरह वगैरह। तो डी इसका आंसर बिल्कुल है। और इसके अंदर लिखा हुआ है recently the US treasury department, US का जो ट्रेजरी डिपार्टमेंट है had recently retained India in the watch list for the currency manipulator submitted by the US Congress. तो ये आपको याद रखना है कौन निकालता है, treasury department of the USA. Okay, उसके बाद इंडिया को रख लिया गया है करेंसी मैनिपुलेटर के अंदर, और भी बहुत सारी कंट्रीज रखी जाती है। अब इससे ज़्यादा इतना आपको कंसर्न नहीं करना है, हम आगे चलते हैं क्वेश्चन के ऊपर, जो जरूरी था वो हमने देख लिया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव पे देखते हैं, which of the following statement about the functions of the speaker of the state legislative assemblies are correct. State legislative जो असेंबली है उसके जो फंक्शंस है उसके बारे में देखना है हमको, स्पीकर के फंक्शन के बारे में। He summons and prorogue the house in the session. Summons and prorogue तो ये क्यों करेंगे, गवर्नर करेंगे, ठीक है। He can direct member to withdraw from the house for disorderly conduct, ये हो सकता है। He is empowered for revocation the suspension of a member, नहीं ये तो खुद सदन खुद करता है, तो केवल ओनली टू इसमें सही आएगा। तो B is the right answer here. Okay, तो B is the right answer. तो आपको याद रखना है कि समन जो प्रोग्रेशन जो होगा ये केवल एडजर्नमेंट कर सकते हैं, एडजर्न कर सकते हैं, एडजर्नमेंट इन डाइव के लिए बोल सकते हैं ये, बट एक्चुअली में और मतलब कि जो एक्चुअली ये वाला काम जो किया जाएगा वो गवर्नर के द्वारा किया जाएगा। Governor from time to time summon and prorogue the each house of the state legislature, आपको ये याद रखना है, ठीक है। उसके बाद इसमें देख लेते हैं कुछ क्या लिखा हुआ है। स्पीकर एडजर्न और adjourn sine die for assembly और suspends its during the absence of the of a quorum. हाँ, तो मतलब सस्पेंड भी कर देंगे, कोरम वगैरह नहीं बन पा रहा है, जितनी भी डिमांड होती है वन बाई टेंथ वगैरह वगैरह तो नहीं हो रहा है तो वो भी वो कर लेंगे, ओके, ठीक है। And then speaker has to maintain order and decorum so that the house can function smoothly in the, इसके बाद मतलब सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट हो जाती है। इनका काम है फाइनल जो है वो रिवोकेशन जो करेंगे, यदि उन्होंने किसी को सस्पेंड किया है तो रिवोकेशन किया जाएगा बिल्कुल सदन के द्वारा, हाउस के द्वारा। The speaker is empowered to place a member under suspension, ठीक है, सस्पेंशन जो किया जाएगा उसको रिवोक किया जाएगा एक्चुअली में लोगों वहाँ सदन के द्वारा। The authority for revocation of this order is vested in the house. It is for the house if it so desire can pass the motion to revoke the suspension. Okay, तो उसके बाद क्वेश्चन नंबर 46 पे चलते हैं, जो कि म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन से डील कर रहा है। With reference to municipal corporation consider the following statement. Municipal corporation are created for administration of the big cities like Delhi, Mumbai, Kolkata, बिल्कुल ठीक है। There is a common act for all the municipal corporation in state. I think it should also be right. Let's see it. Municipal corporation has three authority, namely council, standing committee and the commissioner. तो let's see it that क्या आंसर होना चाहिए इसका। तो सॉरी, सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है, मतलब हर किसी के लिए एक अलग एक्ट बनाया गया होगा, तो 1 एंड 3 ओनली सही हो जाते हैं। तो पहली बात तो पहली लाइन तो ठीक है, तो क्या देखना है, देख, दे, सेकंड देख लेते हैं हम। There may be one common act for all municipality corporation in state और separate act for each municipal corporation also, तो दिस कैन ऑल्सो पॉसिबल। तो इस वजह से आंसर 1 एंड 3 होगा। अब आगे चलते हैं। Which of the following taxes are या is levied by the centre but collected by appropriate collected and appropriated by state. मतलब टैक्स तो लगा रहा है सेंटर, लेकिन जो कलेक्शन किया जा रहा है या अप्रोप्रिएट किए जा रहे हैं वो किए जा रहे हैं स्टेट के द्वारा। तो stamp duty on bill of exchange ठीक है। Taxes on consignment of the goods and the cost of the interstate trade of the commerce ठीक है। Taxes on the mineral rights maybe ये शायद स्टेट के द्वारा ही लगाए जाते हैं और स्टेट ही इनको कंट्रोल करता है। देखते हैं इसका आंसर क्या है। 47 का आंसर ओके ओनली ए आ रहा है। तो stamp duty on bill of exchange जो होता है इसको लगाता है सेंटर और इसको कलेक्ट और अप्रोप्रिएट करता है स्टेट। अब देख लेते हैं कौन कैसे लगाता है, अलग अलग टाइप के बिल्स होते हैं, सबको देख लेते हैं। यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वजह से है, हमें पता होना चाहिए स्पेसिफिकली कौन लगाता है, कौन कलेक्ट करता है एंड ऑल दैट। इसमें बहुत सारे कॉम्बिनेशन जो बन सकते हैं वो क्या बनेंगे। तो पहले देखते हैं distribution of the tax revenue between the centre and the state. Tax levied by the centre and collected by appropriated by the states, article 268 इसके साथ डील करता है। This category include the stamp duties on bill of exchange, cheques, promissory notes, policies of insurance, transfer of the shares और अदर्स एंड लाइक दैट, ठीक है। The process of these duty levied within the state do not form a part of the consolidated fund of India but assign to the state. The, the proceeds of these duties, the proceeds of these duties, the proceeds of these duties within levied, levied within any state do not form the part of consolidated fund of India but are assigned to the state. याद रखना है आपको।
Tax is levied and collected by centre but distributed between the centre and the state. तो ये तो सिंपल हमारा जो है 270 के अंदर बता रहा है, इसमें क्या बता रहा है, duties and tax refer to the article 268, 269, 269 A. Surcharge on the taxes and duty refer to the article 271 and any cess levied for the specific purpose. तो ये सब चीज़ें क्या होगी, ये कलेक्ट की जाएंगी by centre but distributed between the centre and state. The manner of the distribution of the net proceeds of the taxes and duties prescribed by the president on the recommendation of the finance commission. तो फाइनेंस कमीशन बोलेंगे उसके हिसाब से होगा। अब हो रहा है tax levied and collected by centre but assign to the state. ये टैक्स को कलेक्ट भी सेंटर कर रहा है, लेविड भी कर, वो कर रहा है, सेंटर कर रहा है, but assign to the state. इसमें कौन से होंगे, लाइक आपको याद कर लेना है, sale and purchase of the goods of the newspaper and all that and taxes on consignment of the good and course and interest rate. तो ये सेकंड वाला जो था इसमें इस कैटेगरी में आता है। Taxes levied on the collect and retain by the state, तो सब कुछ स्टेट ही करता है, मतलब लगाता भी है, कलेक्ट भी करता है, रिटेन भी करता है। तो वो ये tax on the mineral rights और भी बहुत सारे टैक्सेज है, तो वो आपको याद रखना है। लाइक लिकर वगैरह के भी आ जाएंगे इसमें, like excise on the alcoholic liquors and human consumption, opium, Indian hemp, ठीक है, and like other narcotic drugs and narcotics but not including medicine and toilet preparations containing alcohols and narcotics and taxes on the consumption of the sale और इलेक्ट्रिसिटी। ये आपको याद रखना है, इलेक्ट्रिसिटी हो गया आपका, अल्कोहल हो गया कंजम्पशन वगैरह, नारकोटिक्स की कोई चीज़ें हो गई, अदर नारकोटिक ड्रग्स वगैरह, इनकी यदि बात आएगी तो कौन लगाएगा, स्टेट ही लगा रहा है, स्टेट ही लेवी कर रहा है, स्टेट ही कलेक्ट कर रहा है। तो इसको आपके स्पेसिफिकली इलेक्ट्रिसिटी का भी आपको याद रखना है थोड़ा, है ना। और taxes on the sale of the petrol, crude oil, high speed diesel वगैरह वगैरह वगैरह, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर उसके बाद taxes on the goods and the passenger carried by the roads and in inland water lands and tax on the vehicles, tax on the animals, boats and tolls and like that, profession tax जो होते हैं, profession trades and selling like callings and employment and like that, ये आपको याद रखना है। तो क्वेश्चन नंबर 48 पे चलते हैं अब हम। With reference to Panchayati Raj institution which of the following committee was constituted earliest. सबसे पहले कौन सी कमेटी बनी है? सारी कमेटी पंचायती राज से कहीं ना कहीं पे लिंक रहती हैं। सबसे पहले I think देख लेते हैं इसका सॉल्यूशन कौन सी बनी है। तो इसमें अशोक मेहता कमेटी बन, कमेटी बनी है। थोड़ी इसकी टाइमलाइन देख लेते हैं हल्की सी। तो नो डाउट 73 कॉन्स्टिट्यूशन 1992 में हुआ है। उसके बाद सबसे ज़्यादा committee regarding the evolution Panchayati Raj like Balwant Rai Mehta committee काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कमेटी है। Then Ashok Mehta committee, फिर G V K Rao committee, L M Singhvi committee and Thangan, Thangan committee बाद में, फिर फाइनली गाडगिल कमेटी। तो ये सारी रही हैं। And as per the timeline Ashok Mehta committee got, इनके अंदर से अशोक मेहता कमेटी गॉट द सबसे पहले जो बनी है, ठीक है। फिर यही बात की गई है। फिर इसमें क्या लिखा गया है, किसके कौन से स्पेसिफिक प्रोविजंस है, वो सब इसमें लिखे हुए हैं, आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद देख लेते हैं हाईलाइटेड चीज़ को। The committee to review the existing administrative arrangement of the rural development and poverty alleviation program under the chairman of the G V K Rao was appointed by the Planning Commission in 1985.
ठीक है, उसके बाद एल एम सिंघवी कमेटी की बात चल करते हैं। In 1986 Rajiv Gandhi government appointed a committee to prepare a concept paper on the revitalisation of the revitalisation of the Panchayat Raj institution and democracy and development under the chairmanship of L M Singhvi. तो एल एम सिंघवी 1986 है, जी वी के राव 1985 है और 1977 it was constituted in 1977 by Janata government, that is Ashok Mehta committee. ठीक है, अशोक मेहता कमेटी की बात हो गई, उसके बाद तीनों आ गई। एंड फाइनली जो आपकी इसके बाद जो 1988 के अंदर पी एम ठंगन कमेटी आ गई है, पी के ठंगन, ठीक है, और तो ये, ये आ जाती है एंड लाइक दैट, तो ये हो जाता है। उसके बाद ये खत्म हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 49 से डील करते हैं। Supply chain resilience initiative recently has been formally unveiled, it is an initiative between the which of the following country. तो नो डाउट काउंटर करने के लिए चाइना के सी पी सी पैक वगैरह को ये आया है और ये इंडिया इसमें इंक्लूड है, नो डाउट। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया इसमें इंक्लूड है और जापान इसमें इंक्लूड है। तो सप्लाई चेन रेजिलेंस के अंदर तो 145 डी आंसर इसका हो जाएगा। सॉल्यूशन देख लेते हैं 145। तो it move to counter Chinese dominant of the supply chain in the Indo Pacific region. Trade ministry of the India, Japan, Australia recently ने मिलके supply chain resilience initiative S C R I in virtual trilateral ministerial meeting में इसको किया है एंड लाइक दैट। तो इनको आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये एक्चुअली में चाइना का जो डोमिनेंस है सप्लाई चेन के अंदर इंडो पैसिफिक रीजन में, उसको रोकने के लिए, ठीक है, हो सकता है। तो चलो सी पी सी तो दूसरी तरफ से जा रहा है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, तो हम उसको ना छोड़ के जो भी इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर अभी इनका जो भी चल रहा है चाइना का dominance, like string of pearls वगैरह कुछ भी आप ले सकते हो, उसको काउंटर करने के लिए ये चीज़ आई है। ओके, तो आप सी पी सी को नहीं लेते हो तो आप स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स को ले सकते हो और दूसरे इनिशिएटिव्स के साथ मतलब काउंटर करने के लिए है। तो ये इस तरह से हम इसको ओवरऑल ले सकते हैं। वैसे सी पी सी भी पार्ट हो सकता है, एक्चुअली में स्पेसिफिकली हम इसको नहीं देखेंगे, नॉर्मली हम देख रहे हैं चाइना को काउंटर करने के लिए। ओके, क्वेश्चन नंबर 50 के ऊपर चलते हैं। Transparent election process are critical to any functioning, functioning democracy. किसी भी फंक्शनिंग डेमोक्रेसी के लिए ट्रांसपेरेंट जो इलेक्शन प्रोसेस है वो काफ़ी क्रिटिकल होता है, ये सब बताया गया है। Consider the following statement regarding the election process. According to constitution there can be no longer than 6 months between the last session of the dissolved Lok Sabha and the recalling of a new house. बिल्कुल ठीक है, 6 महीने से ज़्यादा होना ही नहीं चाहिए। The model code of conduct comes immediately into effect after the announcement of the election schedule, schedule. ठीक है, तो इसको हम देख लेते हैं। इसका सॉल्यूशन 50 के अंदर सॉल्यूशन सी है, दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, पॉजिटिव स्टेटमेंट्स हैं। यही बताया जा रहा है कि पहली बात तो 6 महीने से ज़्यादा का गैप नहीं हो सकता है। तो आप इसको पढ़ लेते हैं इसके सॉल्यूशन को थोड़ा। When the 5 year limit is up and legislature has been dissolved and new election have been called, the election commission put its effect machinery for holding an election. तो आप इन स्टेटमेंट्स को ही याद रख लीजिए इतना सॉल्यूशन पढ़ने के बजाय। पहली बात तो according to constitution there can, according to constitution there can be no longer than 6 months between the last session of the dissolved Lok Sabha and recalling of the, recalling of the new house. Okay, तो ये आपको याद रखना। And then model code of conduct comes immediately into effect after the announcement of the election schedule. Okay, तो ये क्वेश्चन हमारे 50 तक के ख़त्म होते हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम आगे के क्वेश्चंस के साथ डील करेंगे। Okay, thank you. You can subscribe this channel and you can also join the Telegram group, जो कि लिंक में डाला गया है, जो लिंक टेलीग्राम ग्रुप का डाला गया है डिस्क्रिप्शन में, उसको आप ज्वाइन कर सकते हो और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आप सब्सक्राइब करके आप मोटिवेट कर सकते हैं आगे फर्दर लेक्चर्स को और तेज़ी से बनाने के लिए। Thank you so much.